अपने चैनल एर्स कुक बुक में आपका स्वागत है बारिश के मौसम में चाय के साथ गर्मा गरम कांदे बजी खाने में कितना मज़ा आता है ये देखिए कितने क्रिस्पी बने हैं कांदे बजी आवाज सुनी ना आपने हैनब बहुत क्रिस्पी उतने ही टेस्टी भी है चलिए रेसिपी स्टार्ट करते हैं पांच मीडियम सैस के ओनियन मैंने स्लाइस कर लिये हैं स्वादनुसर नमक ओनियन्स में मिला के उसे 10 मिनिट के लिए रख देना है अब इसमें कटीवी हरी मिर्च एक चमच अदरक का पेस्ट आदा चमच हरादनिया एक से दो बड़े चमच आप डाल सकते हैं वन फोर्थ टीजपून हींग वन टीजपून चाट मसाला नीमु का रस एक चमच हल्दी वन फोर्थ टीजपून लाल मिर्च हाफ टीजपून या आपकी टेस्ट के अकॉर्डिंग इन सब को अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब इसमें थोड़ा थोड़ा करके बेसन मिलाएंगे मैंने लगबग एक कप बेसन उसके सामने वन फोर्थ कप तक राइस फ्लार या चावल का आटा लिया है अब राइस फ्लार डालेंगे अच्छे से मिक्स करेंगे हमने बेटर में पानी नहीं डालना है इसलिए जितना कांदे ने नमक डालने के बाद पानी छोड़ा है उसी में हमें बेसन और राइस फ्लार की कॉंटिटी अच्छे से मिक्स करके बेटर बनाना है अब मैं इसमें फिर से थोड़ा बेसन और थोड़ा राइस फ्लार मिक्स करूंगी हमें राइस फ्लार और बेसन बैचिस में एड़ करना है क्यूंकि हमें पानी नहीं डालना है आप राइस फ्लार की जग़ह पे कॉंट स्टार्च या कान फ्लोर भी एड़ कर सकते हैं इससे क्रिस्पी ने साती है, अकॉड़े क्रिस्पी बनते हैं अब इसमें बाकी बचा हुआ बेसन और राइस फ्लार डालेंगे अब इसे फिर से अच्छे से mix करेंगे नमक डालने से ओनियन में से जो पानी निकला है उतने ही पानी में हमें बेशन एन राईस फ्लार एड करना है एक्स्ट्रा पानी हमें नहीं डालना है ओनियन सम्मारे अच्छे से बेशन में coat हो जाएं बस उतना थिक बैटर हमें बनाना है, देखिए कितना थिक बैटर है, ओनियन सुर्फ कोट हुए है, ओईल मैंने गरम कर लिया है, अब इसे फ्राय करेंगे, हाथ से छोटे-छोटे अमाउंट में बैटर लेके, उसे फ्राय करना है, डिरेक्ट ऐसे ही डालना है, गर आपको बैटर हाथ में चिपकता है तो पानी से हाथ गीला कर सकते हैं उसे एक सेट से थोड़ा पकने देना है उसके बाद ही पकोड़ों को फिलिप करना है टर्न करना है मीडियम हाय फ्लेम पे हमें पकोड़ों का बैटर तलने के लिए डालना है और मीडियम गैस पे उसे क्रिस्पी होने तक तलना है टलना है बीच-बीच में से इसी तरह फिलिप करना है टर्न करना है पकोडे हमारे अच्छे ब्राउन होगे हैं और क्रिस्पी भी होगे है इन्हे निकाल लेते हैं अब इसी तरह दूसरे पकोड़े भी डाल देते हैं तलने के लिए आप ये रेसिपी एक बार ज़रूर ट्राय कीजिए कैसे बनते हैं पकोड़े कम्मिन बॉक्स में मेरे साथ शेर कीजिए अच्छे लगें तो फैमिली एंड फ्रेंज के साथ शेर कीजिए मैंने सारे बज़िये तल लिये हैं मिर्ची को इस तरह चीरा लगाके इसे भी फ्राय कर लेते हैं मैंने कांदा बज़िया के साथ हरी मिर्च, थेचा, दन्या फुदीना की चटनी और लेसुन की सूखी चटनी के साथ सर्व किया है थेचा की रेसिपी की लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रही हूँ अपने अब तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किये तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए बेल एकन को दबाईए रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक, शेयर और कमेंट जरू कीजिए वीडियो अन तक देखने के लिए थैंक यू